नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड विधानसभा चुनाव में 1211 प्रत्याशियों का फैसला करेगी जनता। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार ने कहा है कि दूसरे चरण के विधानसभा चुनाव को लेकर नाम वापसी की प्रक्रिया शुक्रवार को पूरी हो गई है। दूसरे चरण के चुनाव को लेकर नामांकन वापसी के अंतिम दिन कुल बत्तीस प्रत्याशियों ने अपनी उम्मीदवारी वापस ले ली है। इसके साथ ही राज्य की कुल इक्यासी विधानसभा सीटों पर होने वाले चुनाव के लिए अब कुल बारह सौ ग्यारह उम्मीदवार चुनाव मैदान में हैं। बता दें, झारखंड में प्रथम चरण में 13 नवंबर को 43 सीटों पर और 20 नवंबर को दूसरे चरण में 38 सीटों पर चुनाव होना है। दूसरे चरण में 38 सीटों के लिए छह सौ चौंतीस प्रत्याशियों ने नामांकन किया। इनमें चौहत्तर का नामांकन रद्द होने के बाद बचे 560 में से 32 प्रत्याशियों ने अपनी उम्मीदवारी वापस ले ली है। अब अंतिम रूप से कुल 528 प्रत्याशी चुनाव मैदान में हैं। वहीं 2019 की तुलना में दूसरे चरण में 38 सीटों पर 55 प्रत्याशी इस बार कम हैं। वहीं प्रथम चरण में 805 प्रत्याशियों ने नामांकन किया था, जिसमें से बासठ का नामांकन रद्द होने के बाद बचे 743 प्रत्याशियों में से 60 के नाम वापस लेने के बाद छह सौ तिरासी उम्मीदवार अब मैदान में डटे हैं। पहले चरण में 2019 की अपेक्षा कुल 43 सीटों पर इस बार 50 प्रत्याशी ज्यादा हैं। अलका तिवारी झारखंड की नई मुख्य सचिव। भारतीय प्रशासनिक सेवा के उन्नीस सौ अठासी बैच की अधिकारी अलका तिवारी झारखंड के मुख्य सचिव होंगी। वह मुख्य सचिव पद से 31 अक्टूबर को सेवानिवृत्त एल खियागते का स्थान लेंगी। बता दें, नियुक्ति पर भारत निर्वाचन आयोग की सहमति के बाद कार्मिक प्रशासनिक सुधार एवं राजभाषा विभाग ने शुक्रवार को सूचना जारी की है। हाल ही में केंद्रीय प्रतिनियुक्ति से मूल कैडर में लौटी अलका तिवारी अभी राजस्व परिषद में सदस्य थी। अलका तिवारी उन्नीस सौ छियासी बैच के आईएएस अधिकारी डीके तिवारी हैं, जो झारखंड के मुख्य सचिव पद से रिटायर हुए थे। बता दें, वर्तमान में डीके तिवारी राज्य निर्वाचन आयोग के पद पर काम कर रहे हैं। अलका तिवारी केंद्र सहित झारखंड सरकार में कई महत्वपूर्ण पदों पर काम कर चुकी हैं। अपने कैरियर की शुरुआत उन्होंने एसडीओ खूंटी के रूप में की थी। इस पद पर रहते वर्ष उन्नीस सौ नब्बे में भगवान बिरसा मुंडा के गांव उलिहातू का दौरा करने वाली अलका तिवारी पहली आईएएस अधिकारी थी। जयराम महतो की पार्टी का गांडे प्रत्याशी झामुमो में शामिल। गांडे विधानसभा सीट पर जेएलकेएम के उम्मीदवार अकील अख्तर उर्फ रिजवान ने पार्टी प्रमुख जयराम महतो को बड़ा झटका दिया है। जयराम महतो के साथ भाषा आंदोलन में शुरुआत से ही जुड़े रिजवान ने झामुमो का दामन थाम लिया है। उन्होंने कल्पना सोरेन के पक्ष में गुरुवार को अपना नामांकन वापस लेते हुए झामुमो की सदस्यता ली है।
मुख्यमंत्री Hemant Soren ने गुरुवार को रांची में रिजवान को झामुमो की सदस्यता दिलाई। पार्टी का मुस्लिम चेहरा बन चुके रिजवान ने ऐसे समय में पार्टी छोड़ी है जब गांडे से कोई दूसरा उम्मीदवार अब जेएलकेएम से नामांकन नहीं कर सकेगा, क्योंकि नामांकन की तिथि समाप्त हो चुकी है। रिजवान ने सोची समझी योजना के तहत नाम वापस लेने के आखिरी दिन से एक दिन पूर्व पार्टी छोड़ी है। वहीं गांडे विधानसभा सीट से मुस्लिम प्रत्याशी देकर जयराम महतो ने मुख्यमंत्री Hemant Soren और उनकी पत्नी सह गांडे से पार्टी उम्मीदवार कल्पना सोरेन को टेंशन दे दी थी, लेकिन एन मौके पर झामुमो ने रिजवान को तोड़ते हुए उन्हें अपनी पार्टी में शामिल कर जयराम को झटका दे दिया है। भाजपा की घोषणा पत्र तीन नवंबर को 300 यूनिट फ्री बिजली की उम्मीद। Jharkhand विधानसभा चुनाव को लेकर राज्य भाजपा तीन नवंबर को घोषणा पत्र जारी कर सकती है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह घोषणा पत्र की लॉन्चिंग कर सकते हैं। बता दें, तीन नवंबर को अमित शाह की तीन सभाएँ पूर्वी चाईबासा ज़िले के धालभूमगढ़, चतरा के सिमरिया व हजारीबाग ज़िले के बरकट्टा में प्रस्तावित है। जानकारी के मुताबिक अमित शाह शनिवार की रात ही रांची आ सकते हैं। भाजपा प्रदेश कार्यालय में शुक्रवार को घोषणा पत्र जारी करने व नेताओं के दौरे को लेकर बैठक हुई है। भाजपा के घोषणा पत्र में 300 यूनिट तक बिजली मुफ़्त देने की योजना लाई जा सकती है। वर्तमान में राज्य सरकार 200 यूनिट बिजली मुफ़्त दे रही है। वहीं भाजपा अपने घोषणा पत्र में एक करोड़ घरों को सोलर ऊर्जा से जोड़ने का भी ऐलान कर सकती है। साल 2026-27 तक भाजपा सभी घरों में सोलर ऊर्जा संयंत्र लगाने की योजना पर काम करेगी। मंत्री मिथिलेश ठाकुर को हनी ट्रैप करने की कोशिश। Jharkhand विधानसभा चुनाव की सरगर्मी के बीच महागठबंधन सह झामुमो प्रत्याशी मंत्री मिथिलेश ठाकुर को हनी ट्रैप की कोशिश का मामला प्रकाश में आया है। उन्होंने खुद उक्त आशय का वीडियो जारी कर पूरी घटना की जानकारी दी है। उन्होंने कहा है कि मामले में केस दर्ज कर पुलिस को जाँच का निर्देश देते हुए उचित कार्रवाई करने के लिए कहा गया है। मंत्री की ओर से जारी वीडियो संदेश में कहा गया है कि उनके मोबाइल पर अनजान नंबर से बार बार वीडियो कॉल आ रहे थे। उसी क्रम में एक कॉल रिसीव करने पर स्क्रीन पर अश्लील तस्वीरें दिखाई जाने लगी। उसके बाद उन्होंने तुरंत कॉल काट कर नंबर को ब्लॉक कर दिया। उन्होंने घटना को लेकर कहा है कि यह विरोधियों की चाल है, उन्हें लगातार धमकियाँ दी जा रही है। उन्होंने कहा है कि यह विपक्ष के हताश लोगों की साजिश है। उन्होंने कहा है कि उन पर मानसिक दबाव बनाने का प्रयास किया जा रहा है। उन्होंने कहा है कि वह चेतावनी देते हैं कि ऐसी हरकत से विरोधी बाज आए। Jharkhand में चार से आंशिक बादल, रांची समेत राज्य की हवा के रुख के साथ मौसम में भी बदलाव शुरू हो चुका है। आने वाले पर्व में आमतौर पर मौसम साफ़ रहने की उम्मीद है। हालाँकि सुबह में धुंध छाई रह सकती है। मौसम विभाग के अनुसार छठ के आखिरी दिन मौसम साफ़ रहेगा, लेकिन चार से छह नवंबर के बीच आंशिक बादल छा सकते हैं। इस अवधि में बारिश नहीं होगी। बादल छाने से अधिकतम तापमान में एक से दो डिग्री तक की गिरावट आने के आसार हैं। बता दें, पाँच से आठ नवंबर तक छठ महापर्व मनाया जाएगा। मौसम विभाग के अनुसार राज्य के आसपास के क्षेत्रों का वातावरण साफ़ है। सिर्फ़ देश के पूर्वोत्तर राज्य असम और इसके आसपास के क्षेत्रों पर साइक्लोनिक सर्कुलेशन बना है, लेकिन इसका असर Jharkhand पर पड़ने की आशंका कम है।
दीपावली पर पटाखों से जले 80 से अधिक लोग। दीपावली के अवसर पर गुरुवार को राजधानी रांची में पटाखों से कई लोग जलकर घायल हो गए हैं। करीब 80 जले और जख्मी हुए लोग शहर के सरकारी और निजी अस्पताल में उपचार कराने के लिए पहुँचे। इलाज के लिए सबसे अधिक लोग रिम्स में आए हैं। हल्के और मध्यम रूप से जले अधिकतर लोगों को अस्पताल से प्राथमिक उपचार के बाद घर भेज दिया गया। साथ ही उन्हें कई तरह के एहतियात बरतने की सलाह दी गई। जानकारी के अनुसार रिम्स में सैंतालीस से अधिक मरीज प्राथमिक उपचार के लिए पहुँचे थे। सदर अस्पताल में 20 से ज़्यादा का इलाज किया गया। वहीं दूसरी ओर निजी अस्पतालों में भी कुछ लोग पटाखों से जलकर उपचार कराने के लिए आए थे। वहीं बुरी तरह घायल पाँच लोगों को भर्ती किया गया है। दो रिम्स में और तीन निजी अस्पताल में इलाजरत हैं। इंडिया गठबंधन जल्द जारी करेगा साझा घोषणा पत्र। झामुमो पार्टी के हरमो स्थित केंद्रीय कार्यालय में इंडिया गठबंधन की शुक्रवार को बैठक हुई है। बैठक में वर्तमान Jharkhand विधानसभा आम चुनाव 2024 में इंडिया गठबंधन के प्रत्याशियों की जीत सुनिश्चित करने के लिए रणनीति बनाई गई। केंद्र, जिला स्तर से बूथ स्तर तक पार्टी कार्यकर्ताओं, नेताओं में सामंजस्य स्थापित करने पर खास जोर दिया गया। इंडिया गठबंधन के घोषणा पत्र में किन मुद्दों को प्रभावी रूप से जनता के बीच रखना है तथा किन मुद्दों को लेकर जनता के बीच जाना है, इन सब विषयों पर विस्तार से चर्चा की गई। झामुमो के केंद्रीय महासचिव विनोद कुमार पांडे ने कहा है कि इंडिया गठबंधन में शामिल दल अपना साझा घोषणा पत्र लाएँगे, दलों का घोषणा पत्र भी होगा। कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष केशव महतो कमलेश ने कहा है कि इंडिया गठबंधन के सभी दलों ने आपस में बेहतर से बेहतर समन्वय स्थापित करते हुए महासमर में अपनी पूरी ताकत के साथ उतरने के लिए अपनी कटिबद्धता को दोहराया है। Jharkhand के लिए बहुत कुछ करना है Hemant Soren. मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा है कि अबुआ सरकार ने तमाम झंझावतों के बावजूद राज्य की जनता के लिए सभी वादों को पूरा निष्ठा से निभाने का प्रयास किया है। सोशल मीडिया पर सरकार की कई योजनाएँ का जिक्र करते हुए हेमंत ने भविष्य की अपनी सोच भी जाहिर की है। उन्होंने लिखा है कि उन्हें यह भी मालूम है कि अभी बहुत से काम करने हैं। यह ऐसे काम हैं जिन्हें तेजी से और समय पर करना है। अपने पाँच साल के कार्यकाल में बहुत कुछ सीखने को मिला है। अपने किए कार्यों में पच्चीस हजार से अधिक युवाओं को स्वरोजगार के लिए करोड़ों की राशि वितरण करना, आठ लाख बच्चों को साइकिल देना, ऋण माफी राशि को पचास हजार से बढ़ाकर दो लाख करना, पैंतीस लाख बच्चों को स्कॉलरशिप, पुरानी पेंशन योजना आदि शामिल हैं। छात्र एकता और शक्ति से देश होगा मजबूत गवर्नर। रांची विश्वविद्यालय की राष्ट्रीय सेवा योजना इकाई की ओर से लौह पुरुष भारत रत्न सरदार वल्लभ भाई पटेल के 150वीं जयंती राष्ट्रीय एकता दिवस पर शुक्रवार को स्वयंसेवकों ने एकता की शपथ ली और दौड़ भी लगाई। विश्वविद्यालय के पत्रकारिता एवं जनसंचार विभाग के सभागार में आयोजित कार्यक्रम की अध्यक्षता कुलपति डॉक्टर अजीत कुमार सिन्हा ने की है। सरदार पटेल के चित्र पर माल्यार्पण कर श्रद्धांजलि अर्पित की गई। कार्यक्रम की शुरुआत राज्यपाल संतोष गंगवार के वीडियो संदेश के प्रसारण से हुई है। इसमें राज्यपाल ने कहा है कि सरदार पटेल ने दृढ़ता, एकता, एकजुटता और देशभक्ति जैसे आदर्शों को अपनाया।
हमारा हर कदम उनकी चिर अस्थायी विरासत के लिए एक श्रद्धांजलि है और यह याद दिलाता है कि हम सभी एक बड़ी कहानी का हिस्सा हैं जो हम लोग हमारे साझा अपने और आकांक्षाओं के लिए चुनी गई है। पीएम श्री स्कूल नाम बदलने के लिए कर सकेंगे आवेदन। पीएम श्री योजना के तहत चुने गए सीबीएसई संबद्ध स्कूलों का नाम परिवर्तन के लिए ऑनलाइन माध्यम से आवेदन करना होगा। सीबीएसई से संबद्ध सरकारी व सरकारी सहायता प्राप्त स्कूलों को अपने नाम के आगे पीएम श्री अपडेट करना अनिवार्य है। इसके लिए सीबीएसई ने सरस पोर्टल के माध्यम से स्कूलों से ऑनलाइन आवेदन लेने का फैसला लिया है। इसके लिए जल्द पोर्टल पर एक लिंक खोला जाएगा, जहां स्कूल के नाम में परिवर्तन श्रेणी के तहत स्कूल आवेदन कर सकेंगे। फिरयालाल पब्लिक स्कूल के प्राचार्य नीरज कुमार सिन्हा ने बताया है कि पीएम श्री योजना के तहत चुने गए स्कूलों से उनके नाम अपडेट करने के अनुरोध प्राप्त हुए हैं। Jharkhand ओपन कराटे आज से 430 खिलाड़ी होंगे शामिल। सिकोकई कराटे इंटरनेशनल Jharkhand एवं इंटरनेशनल मार्शल आर्ट एकेडमी के संयुक्त तत्वाधान में शनिवार से रांची के संत जोसेफ क्लब में ग्यारहवीं ईमा cup Sikokai Jharkhand open karate championship का आयोजन होना है। उद्घाटन एक बजे किया जाएगा। चैंपियनशिप की तैयारी पूरी कर ली गई है। ईमा के तकनीकी निदेशक सिहान सुनील किस्पोट्टो ने बताया है कि इस चैंपियन में पूरे राज्य से लगभग 430 कराटे खिलाड़ी भाग लेंगे। इसमें सब जूनियर, कैडेट, जूनियर एवं सीनियर वर्ग में प्रतियोगिता होगी। कुल सत्तर स्वर्ण पदक के लिए खिलाड़ी आपस में भिड़ेंगे। इंडिया गठबंधन की बैठक में जीत पर बनी रणनीति। इंडिया गठबंधन की बैठक शुक्रवार को हरमू स्थित Jharkhand मुक्ति मोर्चा के कार्यालय में संपन्न हुई है। बैठक में वर्तमान Jharkhand विधानसभा आम चुनाव 2024 में इंडिया गठबंधन के प्रत्याशियों की जीत सुनिश्चित करने के लिए रणनीति बनाई गई तथा केंद्र स्तर से बूथ स्तर तक पार्टी कार्यकर्ताओं तथा नेताओं में सामंजस्य स्थापित करने पर जोर दिया गया। इंडिया गठबंधन के घोषणा पत्र में किन मुद्दों को प्रभावी रूप से जनता के बीच रखना है तथा किन मुद्दों को लेकर जनता के बीच जाना है, इन सब विषयों पर विस्तार से चर्चा की गई है। पीएम मोदी के दौरे को लेकर नहीं दी जा रही किसी प्रकार की छुट्टी, सीएम हेमंत। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने पीएम नरेंद्र मोदी के Jharkhand दौरे के साथ चुनाव आयोग को भी घेरा है। उन्होंने सोशल मीडिया पोस्ट में कहा है कि 31 अक्टूबर को दीपावली थी, अब भैया दूज, सोहराई, गोहाल पूजा, बंधना पर्व और चित्रगुप्त पूजा है। चार नवंबर से आठ नवंबर तक छठ महापर्व है। ये पर्व Jharkhand के लोगों के लिए अत्यंत ही महत्वपूर्ण है। इसमें सभी आमजन, सरकारी कर्मी, पुलिसकर्मी छुट्टी लेकर अपने घर जाते हैं। लेकिन सूचना मिली है कि जिला प्रशासन चुनाव एवं प्रधानमंत्री जी के प्रस्तावित दौरे को लेकर किसी प्रकार की छुट्टी नहीं दे रहे। सीएम ने चुनाव आयोग से अनुरोध की है कि स्पष्ट निर्देश जिले के डीसी एसपी को दे कि पूजा के लिए इन कर्मियों को छुट्टियाँ दे, छुट्टियों को रद्द न करे। साथ ही बड़ी संख्या में बस व अन्य वाहनों को जिला प्रशासन ने चुनाव कार्य के लिए जब्त कर रखा है। वे इन वाहनों को 2 नवंबर से 8 नवंबर तक अस्थायी रूप से छोड़े ताकि आस्था के महापर्व छठ के अवसर पर घर पहुंचने में लोगों को असुविधा न हो।
देवघर एसपी का नहीं किया ट्रांसफर, जेएमएम का ईसीआई पर आरोप। Jharkhand विधानसभा चुनाव 2024 के मद्देनजर चुनाव आयोग के आदेश के बावजूद देवघर के पुलिस अधीक्षक का अब तक ट्रांसफर नहीं हुआ है। Jharkhand में सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा, कांग्रेस, राष्ट्रीय जनता दल और भाकपा माले के गठबंधन ने एसपी के तबादले के आदेश पर सवाल खड़े करते हुए चुनाव आयोग को पत्र लिखा है और उस पर गंभीर आरोप भी लगाए हैं। झामुमो के महासचिव और मुख्य प्रवक्ता सुप्रियो भट्टाचार्य ने शुक्रवार को झामुमो कार्यालय में प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित किया। उन्होंने बताया कि Jharkhand में भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ चुनाव लड़ रहे झामुमो कांग्रेस राजद माले के गठबंधन ने मुख्य चुनाव आयुक्त को एक चिट्ठी लिखी है। उन्होंने इस पत्र को सार्वजनिक करते हुए कहा है कि चुनाव आयोग का यह आदेश एक पार्टी विशेष को मदद करने के उद्देश्य से जारी किया गया है। धन्यवाद।